गुजरात के राजकोट में स्थित टीआरपी गेम जोन में बीती शाम आग लग गई थी और इस आग की चपेट में आकर 28 लोगों की मौत हो गई। मैं आपको उसी जगह का दृश्य दिखा रहा हूं। यही वो स्ट्रक्चर था जहां पर गेम जोन हुआ करता था और उसी गेम जोन में आग लग गई। पुलिस की जांच में ये पता चला कि इस गेम जोन के एक्सपांशन का काम चल रहा था, जिसके लिए जो लोहे के पिलर्स थे उस पर वेल्डिंग की जा रही थी। चूंकि इस गेम जोन के अंदर काफी मात्रा में पफ का इस्तेमाल किया गया है ताकि बच्चों को चोट न लगे, और ये जो पफ होते हैं ये ऐसा मटेरियल है जो आग को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। वेल्डिंग के दौरान जो चिंगारी निकली, उस चिंगारी ने कुछ कपड़े पर आ, को आग के हवाले कर दिया, तो वहीं ये इस पफ के चलते आग और भी तेजी से पूरे गेम जोन में फैलने लगा। चूंकि इसमें से एक जहरीली गैस भी निकलती है, उस गैस के चलते कई लोग यहाँ पर बेहोश हो गए। मैं आपको दिखा दूं, ये जो दो लोग आपको दिखाई दे रहे हैं, <clears throat> यहीं पर पास में एक एग्जिट पॉइंट है और आग के चलते एग्जिट पॉइंट भी कहा जाता है कि ब्लॉक हो गया था, जिसे खोलने में समय लगा और समय लगने की वजह से कई ऐसे लोग हैं जो गैस के चलते बेहोश हो गए या फिर आग की चपेट में आ गए। आप देख सकते हैं कि ये पूरा मैदान फिलहाल साफ कर दिया गया है। जेसीबी की मदद से जितना भी मटेरियल था, आयरन मटेरियल जिसका इस्तेमाल कर इस पूरे गेम जोन को बनाया गया था, उसे हटा दिया गया है इस पूरे क्राइम सीन से। और पुलिस ने यह भी बताया कि आग इतनी भयानक थी, पफ का इस्तेमाल करके जो पूरा गेम जोन बनाया था उसने आग को इतनी तर, अपनी ओर पकड़ के रखा था कि कई लोहे के जो रॉड हैं वो पिघल गए। पुलिस ने फिलहाल इस पूरे मामले में एसआईटी का गठन किया है। एसआईटी ने छह लोगों के खिलाफ FIRE दर्ज की है, दो लोगों को गिरफ्तार किया है, बाकी के जो आरोपी हैं उनकी तलाश की जा रही है। कैमरा अनिल संगारी के साथ सूरज ओझा, ABP NEWS, Rajkot.